रिश्ता है कैसा।
ओके गाइस, इस टाइप से सिनेमैटिक रील्स वीडियो आप लोग कैसे क्रिएट कर सकते हो वो भी अपने विलेज में। तो आज की इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कि कैसे आप लोग लिरिक्स लगा सकते हो एंड आप लोग कैमरा का इफेक्ट भी लगा सकते हो एंड आप लोग को ये टू जेड प्रोसेस बताऊंगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं एंड इस चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपका भाई ना इस टाइप से एडिटिंग से रिलेटेड वीडियो हर रोज़ अपने यूट्यूब चैनल पर लाता रहता हूँ। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। ओके मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग को कुछ इस टाइप से विलेज में अपने चले जाना होगा, यानी कि खेतों में चले जाना होगा। कुछ इस टाइप से आप लोग शाम के समय में अपनी वीडियो को शूट करिएगा। आप लोग यहाँ पे अभी देख सकते हो मैं शाम के समय में अपने वीडियो को यहाँ पे शूट किया हूँ। कुछ इस टाइप से आप लोग किसी भी फ़ोन से कर सकते हो, ठीक है। आप लोग कुछ इस टाइप से देख सकते हो वीडियो को मैंने शूट किया है। अब इतना होने के बाद हम लोग क्या करेंगे, सिंपल से अपने कैपकट एप्लीकेशन के इस वीडियो को ऐड करेंगे, ठीक है। तो वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाला है अगर आप लोग सिनेमेटिक वीडियो को क्रिएट करना चाहते हो। तो सिंपल से आप लोग को कैपकट एप्लीकेशन को ओपन कर लेना होगा। न्यू प्रोजेक्ट वाले ऑप्शन पे चले जाएंगे एंड आप लोग जितने भी क्लिप में अपने वीडियो को शूट किए हो वो सब वीडियो अपने कैपकट एप्लीकेशन में ऐड कर देना होगा। तो चलिए सबसे पहले मैं ये वाला वीडियो ऐड कर देता हूँ एंड कुछ ही इस टाइप से आप लोग अपने वीडियो को रिकॉर्ड करके एंड आप लोग भी कुछ इस टाइप से ऐड कर दीजिएगा। इसके बाद आप लोगों को यहाँ म्यूट पे क्लिक कर देना होगा, ठीक है, क्योंकि ये नॉइज़ वगैरह आएगा तो अच्छा नहीं लगेगा। तो सबसे पहले मैं म्यूट कर दूंगा यहाँ से। म्यूट होने के बाद आप लोग को सिंपल से क्या करना होगा, सबसे पहले आप लोग का जो वीडियो ख़राब क्लिप होगा ना, यानी कि आप लोग अच्छे से उसको कट कर लीजिएगा। तो यहाँ वीडियो वाले सेक्शन पे जाइएगा एंड जाने के बाद स्प्लिट वाले ऑप्शन पे आके यहाँ से आप लोग को डिलीट का ऑप्शन मिलेगा एंड अपने ख़राब क्लिप को डिलीट कर दीजिएगा। अभी इतना होने के बाद आप लोग को कुछ इस टाइप से लास्ट वाला जो वीडियो है यहाँ से भी हम कट कर देंगे एंड आप लोग यहाँ पे भी देख सकते हो कुछ इस टाइप से यहाँ से चलना स्टार्ट किया है। तो यहाँ से हम लोग इसको भी यहाँ से कट कर देंगे, ठीक है। ऐसे ही अपने वीडियो को अच्छे से आप लोग कट कर लीजिएगा। कट करने के बाद आप लोग को बताता हूँ कि कैसे क्या करना है। ओके दोस्तों, अपने ख़राब क्लिप को कट करने के बाद आप लोग को सिंपल से क्या करना होगा, सबसे पहले हम लोग ना अपने वीडियो में साउंड इफेक्ट ऐड करेंगे, ठीक है। तो साउंड इफेक्ट आप लोग कहाँ से यूज कर सकते हो, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे चले आएंगे एंड आने के बाद आप लोगों को ना इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा एंड क्लिक करने के बाद आप लोगों को ना कुछ इस टाइप से लाइट इफेक्ट वाले ऑप्शन पे चले जाना होगा एंड पहले वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर देना होगा। सेलेक्ट होने के बाद आप लोग देख सकते हो कुछ इस टाइप से आप लोग को इंटरफेस मिलेगा।
अभी आप लोग को मैं दिखा दूं, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कुछ इस टाइप से इंटरफेस दिख रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आप लोग को दूसरे वाले वीडियो पे जाना होगा एंड जाने के बाद आप लोग को यहाँ पे एनिमेट्स का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो एनिमेट्स वाले ऑप्शन पे जाना होगा एंड आप लोग को इस वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना होगा, ठीक है। फिर इन का ऑप्शन को सेलेक्ट कर देना होगा। तो अभी आप लोग देख सकते हो कुछ इस टाइप से हम लोग में ये लग चुका है, ठीक है। अब इतना होने के बाद हम लोग साउंड इफेक्ट को ऐड करेंगे, ठीक है। तो आप लोग को साउंड वाले ऑप्शन पे चले जाना होगा एंड आप लोग को जाने के बाद यहाँ पे आप लोग को सर्च कर देना होगा कैमरा इफेक्ट, ठीक है। कैमरा इफेक्ट सर्च कर देना होगा। सर्च होने के बाद आप लोग को यहाँ पे शुरू में ही मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको पहले ही ऑप्शन पे आप लोग को यहाँ से कुछ इस टाइप से ऐड कर देना होगा एंड यहाँ पे आप लोग को बीच में अच्छे से एडजस्ट कर देना होगा, ठीक है। तो अभी आप लोग देख सकते हो कुछ इस टाइप से हम लोग के कैमरा इफेक्ट लग जाएगा, ठीक है। अब इतना इफेक्ट लगाने के बाद आप लोग को क्या करना होगा, सिंपल से हम लोग अपने वीडियो में कलर ग्रेडिंग करेंगे, ठीक है। तो हम लोग को थोड़ा सा बैक जाना होगा। बैक जाने के बाद स्क्रॉल डाउन करते हुए जाना है तो आप लोग को यहाँ फिल्टर का ऑप्शन मिल जाएगा। फिल्टर के ऑप्शन पे क्लिक करके एंड आप लोग को स्क्रॉल डाउन करते हुए जाना है तो आप लोग को यहाँ पे नाइट सीन का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। तो नाइट सीन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे एंड इस वाले ऑप्शन को इनेबल कर देंगे, ठीक है। पे आप लोग को क्लिक करके यहाँ से आप लोग को क्या करना होगा, एडजस्ट वाले ऑप्शन पे आ जाना होगा, ठीक है। एडजस्ट वाले ऑप्शन पे आने के बाद आप लोग को यहाँ पे लाइट वगैरह आप लोग के वीडियो में कम होगा तो कुछ इस टाइप से आप लोग कंट्रास्ट को भी बढ़ा घटा के अच्छे से आप लोग मैनेज कर लीजिएगा। मैनेज करने के बाद सेचुरेशन को भी आप लोग थोड़ा सा गाढ़ा कर दीजिएगा क्योंकि हम लोग का जो सनसेट लाइट है ना और भी अच्छे से दिखने लगेगा, ठीक है। अभी इतना होने के बाद आप लोग को कुछ इस टाइप से जाना होगा एंड यहाँ पे अच्छे से आप लोग को बढ़ा घटा के अच्छे से देख लेना होगा जो भी कलर आप लोग को सेलेक्ट करना चाहते हो, ठीक है। तो इतना करने के बाद आप लोग को पीले वाले कलर पे आना होगा एंड आप लोग पीला कलर चाहते हो तो पीला कलर रख सकते हो या फिर इस टाइप से भी रख सकते हो, ठीक है। अब क्या करना होगा, हरे वाले कलर पे आके कुछ इस टाइप से इसको डाउन कर देंगे एंड आप लोग को इसको हल्का सा इंक्रीज कर देना होगा, ठीक है। इंक्रीज करने के बाद नीचे वाले को थोड़ा सा और बढ़ा देना होगा। इतना होने के बाद आप लोग को यहाँ से सेव कर देना होगा, ठीक है। अभी सेव होने के बाद आप लोग को ये पूरे वीडियो में अप्लाई कर देना होगा ताकि ये पूरा वीडियो अच्छे से आप लोग को देख सके, ठीक है। अभी आप लोग देख सकते हो पूरे वीडियो में ये लाइट इफेक्ट हम लोग के लग गया है, ठीक है। अभी लगने के बाद आप लोग को बैक आना होगा, दोबारा से फिल्टर वाले ऑप्शन पे चले जाना होगा। जाने के बाद आप लोग को क्या करना होगा, इस वाले ऑप्शन पे चले जाना होगा एंड आप लोग को इस वाले ऑप्शन को इनेबल कर देना होगा, ठीक है। इनेबल करने के बाद इसको हल्का सा हम लोग रख लेंगे, ठीक है, ज़्यादा नहीं, हल्का सा आप लोग को रखना होगा। सिंपल से यहाँ पे एडजस्ट करके इसको भी पूरे वीडियो में ऐड कर देना होगा। अभी ऐड होने के बाद आप लोग देख सकते हो वीडियो कुछ इस टाइप से दिख रहा है। अभी हम लोग क्या करेंगे, अपनी वीडियो में स्लो मोशन ऐड करेंगे, ठीक है। तो स्लो मोशन ऐड करने के लिए हम लोग वीडियो वाले सेक्शन पे जाएंगे एंड स्पीड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके कर्व वाले ऑप्शन पे जाएंगे एंड आप लोग को स्क्रॉल डाउन करते हुए जाना है तो आप लोग को बहुत सारे यहाँ पे स्लो मोशन का ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है। तो आप लोग एक एक करके चेक कर सकते हो या फिर आप लोग को प्लस इन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके एडिट वाले ऑप्शन पे आना होगा एंड इस ग्राफ को आप लोग को नीचे कर देना होगा एंड कुछ इस टाइप से यहाँ को एडजस्ट कर देना होगा। होने के बाद आप लोग को कुछ इस टाइप से बीट को यहाँ पे रख लेना होगा एंड यहाँ पे आप लोग को क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ऐड बीट का ऑप्शन है, तो इस पर एक बार क्लिक करके इसको ग्राफ को डाउन कर देना होगा। डाउन करने के बाद स्लो पे क्लिक करके बेटर क्वालिटी को सेलेक्ट करके यहाँ से अप्लाई कर देना होगा एंड आप लोग को यहाँ पे प्रोसेस चालू हो जाएगा। ऐसे करके आप लोग अपने पूरे वीडियो में ऐड कर लीजिएगा। चलिए हम जल्दी से ऐड कर लेते हैं, हम लोग का वीडियो नहीं तो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। ओके दोस्तों, आप लोग देख सकते हो यूजली मैं अपने वीडियो में स्लो मोशन डाल चुका हूँ। आप लोग जिस तरीके से मैं बताया हूँ वैसे I hope आप लोग अपनी वीडियो में स्लो मोशन अप्लाई कर चुके होंगे। स्लो मोशन अप्लाई होने के बाद सिंपल से आप लोग को बैक जाना होगा। बैक जाने के बाद आप लोग को यहाँ पे इफेक्ट का ऑप्शन मिलेगा, इफेक्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा एंड वीडियो इफेक्ट पे चले जाना होगा। अभी आप लोग को यहाँ पे वाइब्रेट का ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक कर देना होगा एंड आप लोग को इस पर क्लिक करने के बाद कुछ इस टाइप से इसके साइज को 20 या 25 के आसपास में आप लोग को पूरे को रख लेना होगा, ठीक है। जितना भी आप लोग का होगा उतना रखने के बाद आप लोग को क्या करना होगा, सिंपल से इसको पूरे वीडियो में ऐड कर देना होगा। तो अभी आप लोग देख सकते हो एक अलग सा ही एनिमेशन क्रिएट हो रहा है। कुछ इस टाइप से होने के बाद आप लोग को बैक चले जाना होगा। बैक जाने के बाद आप लोग को वीडियो वाले सेक्शन पे क्लिक करके एनिमेट्स वाले ऑप्शन पे आना होगा एंड कॉम्बो पे क्लिक करके जूम ऑन वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करके आप लोग को अपने पूरे वीडियो में ऐड कर दीजिएगा। तो चलिए हम अच्छे से ऐड कर देते हैं। अभी इसके बाद हम लोग सॉन्ग लगाएंगे, ठीक है। सिंपल से आप लोग को आइडियो वाले ऑप्शन पे जाना होगा। साउंड वाले ऑप्शन पे जाने के बाद आप लोग अपने फाइल मैनेजर पे क्लिक कर दीजिएगा एंड आप लोग यहाँ एक्सपोर्ट वीडियो पे करना चाहते हो तो यहाँ से एक्सपोर्ट वीडियो पर भी कर सकते हो या फिर आइडियो में आप लोग का होगा तो यहाँ पे आइडियो भी ले सकते हो, ठीक है। तो मैं यहाँ से अपने सॉन्ग को ऐड कर देता हूँ। सॉन्ग ऐड होने के बाद आप लोग देख सकते हो कुछ इस टाइप से हम लोग का रील क्रिएट हो चुका है, ठीक है। ऐसे आप लोग अपनी वीडियो को क्रिएट कर सकते हो। अगर आप लोग भी इस प्लस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके कुछ इस टाइप से एनिमेशन को लगाना चाहते हो अपने हिसाब से तो कोई सा भी एनिमेशन लगा सकते हो। बहुत सारे एनिमेशन आप लोग को मिल जाएंगे, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड चैनल पे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस।